नमस्कार, स्वागत है आप सभी आंगनबाड़ी बहनों का आज के इस नए वीडियो में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि पोषण ट्रैकर ऐप में गर्भवती महिला को स्तनपान कराने वाली महिलाओं में ट्रांसफ़र कैसे करेंगे। आप सभी को मालूम ही होगा कि गर्भवती महिला को स्तनपान कराने वाले महिलाओं में ट्रांसफ़र करने के लिए माइग्रेट टू लैक्टेटिंग मदर का जो ऑप्शन दिया गया है उसमें हम लोग क्लिक करके ट्रांसफ़र कर लेते हैं। लेकिन अभी क्या है कि बहुत सारे अपडेट आ रहे हैं तो आंगनबाड़ी सेविकाओं को काफ़ी परेशानी हो रही है कि जैसे कि गर्भवती महिला को माइग्रेट कर रहे हैं तो वो गर्भवती महिला यहाँ पे स्तनपान कराने वाली महिलाओं में नहीं जा रहा है, उनका लिस्ट नहीं दिखा रहा है और यहाँ से भी उनका नाम नहीं हट पा रहा है। तो ऐसा बहुत सारी आंगनबाड़ी बहनों का कमेंट आया और हमने इसको करके भी देखा, तो उसके जो रीज़न है उसके बारे में आपको बताऊंगा कि कैसे ये गर्भवती महिला से धात्री महिला में ट्रांसफ़र कर पाएंगे। तो आज की ये वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। वीडियो को आप लोग लास्ट तक ज़रूर देख लीजिएगा। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा कि आप सभी को हमारी ये आज की ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो भी कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। तो देखिए, सबसे पहले आपको क्या करना है कि जो गर्भवती महिला की कैटेगरी है उसको आप लोग को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है, जैसे कि जो गर्भवती महिला है उसका जो नाइन मंथ पूरा हो चुका है या नहीं हो चुका है, इसके लिए आपको क्या करना है उसको देखने के लिए यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं कि जो गर्भावस्था का महीना दिखा रहा है और सर्वर के कारण यहाँ पे पूरा मंथ नहीं दिखाता है, लेकिन आपको क्या करना है, थ्री डॉट पे पहले आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे प्रोफाइल अपडेट पे जाना है और प्रोफाइल अपडेट में जाने के बाद यहाँ पे जो गर्भवती महिला का एलएमपी डेट है उसको यहाँ पे देख लेना है कि जब एलएमपी डेट हमने कब भरा था तो उसका नाइन मंथ पूरा हुआ है या नहीं हुआ है। इस प्रकार से आप लोग देखिएगा तो जो नाइन मंथ का पूरा हो जाएगा तो आप लोग यहाँ से ट्रांसफ़र कर सकते हैं। कभी-कभी क्या होता है कि नाइन मंथ से पहले भी जो गर्भवती महिला है उनका डिलीवरी हो जाता है, तो उसके लिए आपको यहाँ से एक बार चेक कर लेना है। चेक करने के बाद आप गर्भवती महिला से स्तनपान कराने वाली महिलाओं में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो देखिए, हमने यहाँ पे दो गर्भवती महिला को ट्रांसफ़र किया, तो यहाँ पे दो गर्भवती महिला का नाम ऐड दिखाना चाहिए, लेकिन वहाँ पे दिखा नहीं रहा था। इसके लिए देखिए, आ, एक दिन का समय आप लोग को लग रहा है, जैसे कि आप लोग जैसे ही ट्रांसफ़र करेंगे तो अभी हमने देखिए स्तनपान कराने वाली महिलाओं की कैटेगरी खोली है और हमने एक दिन पहले इन दोनों गर्भवती महिलाओं को ट्रांसफ़र किया था।
लेकिन शाम तक जो गर्भवती महिला का लिस्ट है वो यहाँ पे नहीं ऐड हुआ था और गर्भवती महिला से उनका नाम नहीं हटा था। तो आपको यहाँ पे एक दिन का वेट करना है। एक दिन जब आप लोग वेट कीजिएगा तो ये जो गर्भवती महिला का लिस्ट है वो स्तनपान कराने वाली महिलाओं में आ जाएगी। तो इस प्रकार की दिक्कतें हो रही थी तो हमने आपको सोचा कि इसके बारे में भी बता दिया जाए। तो काफ़ी सारी आंगनबाड़ी बहनें परेशान थी कि कैसे इसको सॉल्व किया जाएगा। तो देखिए आपको क्या करना है, किसी भी अगर गर्भवती महिला का यहाँ पे नाइन मंथ पूरा हो जाता है तो आपको यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक कर देना है। थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं माइग्रेट टू लैक्टेटिंग मदर का जो ऑप्शन है इस पर आपको क्लिक कर देना है। आप जैसे ही इस पर क्लिक कीजिएगा तो जिस दिन आ, उस लाभार्थी का डिलीवरी हुआ होगा उस दिन का यहाँ पे डेट डालेंगे और यहाँ पे विस्थापित करे पे क्लिक कर देंगे। विस्थापित करे पे क्लिक करने के बाद आपसे एक और ऑप्शन पूछा जाएगा कि आप वाकई में इस लाभार्थी को माइग्रेट करना चाहते हैं। तो जैसे ही आप ठीक वाले पे क्लिक करेंगे तो उस लाभार्थी का जो प्रोफाइल है वो माइग्रेट हो जाएगा, यानी वो ट्रांसफ़र हो जाएगा। उसके बाद जैसे ही ट्रांसफ़र कीजिएगा तो जीरो से सिक्स महीने के बच्चे का नाम ऐड करने को बोला जाएगा। तो आप लोग उसी समय नाम ऐड कर सकते हैं या फिर बाद में भी जिनका हम लोग ट्रांसफ़र किए हैं लाभार्थी को, उनके बच्चे का नाम बाद में भी हम हम लोग डाल सकते हैं। और जैसे कि यहाँ पे जो स्तनपान कराने वाली महिलाओं की कैटेगरी है उसको ओपन करेंगे और यहाँ पे हम लोग काउंट करेंगे कि कितने लाभार्थियों का हमने यहाँ पे माइग्रेट किया है या कितने लाभार्थी स्तनपान कराने वाली महिलाओं में ऐड हैं। तो यहाँ पे तेरह स्तनपान कराने वाली महिलाओं में ऐड हैं। तो यहाँ भी बच्चों की जो संख्या है वो तेरह ही होने चाहिए। जैसे कि यहाँ भी अभी ग्यारह बच्चों का नाम दिखा रहा है, जबकि हमने दो लाभार्थी को हमने माइग्रेट करके स्तनपान कराने वाली महिलाओं में भेज दिया है। तो यहाँ पे दो बच्चों की एंट्री अभी हमें करनी है। तो चलिए हम एक बच्चे का एंट्री आपको करके दिखा देते हैं वो कैसे करनी है। तो देखिए हमने बच्चे का जो डिटेल्स है वो यहाँ पे भर दिया है। उसके बाद यहाँ पे नीचे आएंगे और देखिए यहाँ पे एक बात का और आप लोग ध्यान दीजिएगा, जैसे कि जो मोबाइल नंबर हम लोग गर्भवती महिला में डालते हैं वही मोबाइल नंबर आप लोग यहाँ पे डालिएगा तो आपको आगे चल के प्रॉब्लम नहीं होगी। उसके बाद यहाँ पे उस बच्चे का वज़न डाल देंगे। उसके बाद यहाँ पे उस बच्चे का जो हाइट है उसको डालेंगे। डालने के बाद यहाँ पे जो सबमिट करे का ऑप्शन आप लोग देख रहे हैं, इस सबमिट वाले ऑप्शन पे आपको एक बार क्लिक कर देना है। तो देखिए जैसे ही आप लोग यहाँ पे सबमिट करेंगे तो अभी आपका यह थोड़ा सा समय ले सकता है, जैसे कि सबमिट होने में, तो आपको घबराना नहीं है, आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है। वेट करने के बाद आपका जो पोषण ट्रैकर ऐप में जीरो से सिक्स महीने के जो बच्चे हैं वो ऐड हो जाएंगे। और अगर नहीं भी होते हैं तो आप दोबारा से ट्राई कीजिएगा और ट्राई करने के बाद आपकी ये जो बच्चों की सूची है वो आपके पोषण ट्रैकर ऐप में ऐड हो जाएंगे।
तो इस प्रकार से आप लोग गर्भवती महिला को स्तनपान कराने वाली महिलाओं में ट्रांसफ़र इजीली कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि आज की ये वीडियो आप सभी को पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड इस वीडियो को सभी आंगनबाड़ी बहनों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का हमारे साथ इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।